जामनगर का नाम बहुत बड़ा हो जाएगा इसमें खोई पहचानता भी नहीं यह जामनगर तुवारिका के इसाब सही सब पहचानते भई जामनगर तुवारिका से पहले आता है एक दम बहुत प्रावड हो रहा है में कि इतने बड़े-बड़े लोग यामनागर आ रहा है उनको हमें ठेंक्स गोलना चाहिए कि उन्होंने जयामनाः को Гलोबल लेवल पे ले लिया से कनेक्ट करने का एक अच्छा मोका जामनगर वासियों को मिला है। जामनगर में इतना बड़ा इवेंट हो रहा है, लोग बाहर से आ रहे हैं। हो जाएगा इसमें, कोई पहचानता भी नहीं यह जामनगर को, तुवारिका के हिसाब सही सब पहचानते हैं, जामनगर से पहले आता है। एक दम बहुत प्राउड हो रहा है, इतने बड़े बड़े लोग जामनगर आ रहे है। अम्मानी जी के छोटे बेटे का प्री वेडिंग फंक्शन जामनगर में होने वाला है। जामनगर के निवासी होकर बड़े बड़े जिद्दश कलाता है। अच्छा और खुश ही महसुस हो रही है कि वो लोग अपने है ना वह इतना उच्छे होने के बाद भी वह बेज लेवल पर बैठके इधर है ना सभी से मिल जूल के काम करते हैं। बड़ी बात यह है। इतना बड़ा फंक्शन और सभी से मिल जूल के अभी ग्राउंड लेवल पर समझो सभी से बात करते हैं। चोटे हो या बड़ा उसको अपने इतना हाई नहीं मानते हैं। इतना अच्छा नेचर है उनका ऐसे ही। बाहर के लोग मार्क जुकरवर्ग, बिल गेट्स वह सब आने वाले हैं। क्या कहेंगे अब उनको हमें थेंक्स बोलना चाहिए कि उन्होंने जामनगर को ग्लोबल लेवल पर ले लिया। अंबानी जी को, मुकेश अंबानी जी को बोलना चाहिए कि उनकी वज़े से जामनगर एक्सपोस हुआ ग्लोबल लेवल पर। जामनगर इतना अच्छा है, वहां यहां पर लोग सब अच्छी तरह से रहते हैं, मस्ते हैं यह सिक्लेस। ऐसे इतने बड़ और लोग आएंगे, यहां पर शादी वेडिंग डेस्टिनेशन बन सकता है कि आपको कैसा लगता है। बहुत अच्छा लगता है। सबसे हमारे लिए जामनगर वासियों के लिए खुशी कि बात यह है कि जामनगर वैसे तो छोटी काशी कहा जाता है और इंडिया का पैरिस भी कहा जाता है। तो इन दोनों चीजों से तो यह जामनगर फेमस था ही। लेकिन जामनगर में यहां पर जो हमारे अंबानी जी है भारत के और मैं तो कहूंगा कि दुनिया के टॉप लीडर्स में से है बिजनेस आइकुन है और उनकी भी बड़ी फैक्टरी यहां पर है और उनके छोटे बेटे अनंद की शादी हो रही है और उन्होंने यह पूरा का पूरा कारेक्रम जो है वो यहां जामनगर में रखा है तो इस फंक्षन में देखा जाए तो कई इंटरनेशनल सेलिब्रिटीज है मार्क जकरबर्ग है बिल गेट्स जैसे शकीरा है तो वे सबी आ रहे हैं पूरा बोलीवूड आ रहा है और मेरे खाल से आज तो सलमान खान और शारुखान भी आ गये हैं और पूरी क्रिकेट टीम आ रही है तो विश्व को माने की एक जामनगर के फलक पर लाके खड़ा कर दिया हो ऐसा महसूस होता है और जामनगर वासी हमें यह फिल होता है कि चलो हम जहां रहते हैं वहां की जो संस्कृति है वहां का जो कल्चर है वह पूरी दुनिया के सामने आये यहां की खान पान रित्रिवाज जो है तो यह एक दुनिया से कनेक्ट करने का एक अच्छा मौका जामनगर वासियों को मिला है और इसके लिए थैंक टू अंबानी फैमिली कि उन्होंने यह पूरा चाहते तो वह प्रीवेडिंग के र आयोजन किया है उसके लिए एक जामनगर वासि होने के नाते उनको भी धन्यवाद देते हैं हम इससे पहले कभी भी ऐसा बड़ा फंक्शन हमारे जामनगर सीटी में हुआ नहीं है और अभी यह मलब गलोबली लीडर सारे आ रहे है सारे फिल्म स्टार्स आ रहे है इसलिए हमारे जामनगर भी मलब आने वाले फ्यूचर में बहुत फेमस हो जाएगा और और हमारे लिए भी बहुत गर्ब की बात है कि हम जहां पे रहते हैं उदर ऐसे बड़ा फंक्शन और गेनाइस हो रहा है यह जो अननद मानी जी की साधी हो रहे है इसके लिए पूरे सहर पराणियों के लिए कि वह भी बहुत सही है और यहां के लोग बहुत एकसाइटेट है उसको देखने जाने के लिए और उसने परानियों के लिए तो बहुत अच्या गया है लेकिन ये ऑस्पीटल में बहुत दिखहा है हमारे होस्पीटल में तोम अनत मानी जी किस रिक्व में पर्मेनेंट मिल जाए बड़े बड़े लीडर्स माइक्रोशॉप्ट के चेर्मेन और स्रियाना जी और सब सिंगर्स और वी पार्क वो सब बड़ी बोलीवुट की सेलिब्रीटिस पी आ उसकी वज़े से जामनगर में बहुत ही लोग आननदी थे और टीवी में देखने के लिए भी एक्सेटेट है हम लोगों को को इन्विटेशन नहीं मिलेगा लेकिन टीवी में सब देखेंगे कि कैसी इसाधी हो रही है आपको बता दे इस शाधी पर करीबन 1000 करोड रुपे खर्च करने का अनुमान है अब तक मुकेश अंबानी की बेटी इशांबानी की शाधी देश की सबसे महंगी शाधी थी जिसमें 700 करोड रुपे खर्च हुए थे हाला कि अब आननद अंबानी की शाधी देश की सबसे म कर दो